आजबिल्लाहिए शेटवान रुजीम, बिसमिल्लाहिए और अब्यान रुरहीम Harvard CSS की गड़्मी की जदवसे में आपके हैस्पक में हज़ित हूँ सब्जिक्ट है उर्दू अप्ष्टल यहीं उर्दू लिट्रेच्ट के हवाले से सब्जिक्ट है उर्दू लिट्रेच्ट्ट उंड्रेच्थ्यरке 100 माλλάक्स का का हैं अपकल सब्जिक्टेश्प एस E.S.S लेवल पे छासकर इन स्टूडंस के लिए जो लिट्रेच्र में अट्रस्ट हैं उस स्टूडंस जो लिंग्विज में चाहते हैं तो इस टूड़नें यह चाहते हैं कि एक गूरूपिंग की जो रिक्वार्मेंट्स है उस बेस पे उनके लिए हासकर जो टेक्निकल सब्रीक स्टूड़न्ट होते हैं और उनके रिफाइब नहीं कर सकते हैं तो दे गूफा तो पे उचाहते हैं तो उर्दू लेटरेचर को ले या रिजनल लेजिस मेलें तो उन स्टूड़न्स के लिए और दू लेटरेचर इस वन अफ तर प्रवार्मोंस्ट एक चाहिस है जो लोग लेना चाहते हैं अब इसके अंदर अगर हम जाते ही तो हम अउर्दू लेटरेचर के हम पांच मुखतलेफ टापिक्स पांच एरियर्यस है यहीं पांच चीज़े हैं जो के अर्दू लेटरेचर के अंडर हम इसको स्टूड़ी करेंगे उसको अंडर कवर्ड करेंगे फस्स जो है उर्दो अदब का मताला यह उर्दो अदब क्या है उसका मताला करेंगे उर्दो जुबान और उर्दो अदब और उर्दो जुबान और उर्दो अदब की जो एक इसलामी पहचान या आइडिन्टिटी है अठोडु बिसिकले हम देखते ही कि यहां बड़सईद हीर पाकुष्ण में मुख्टलिफ वकतों में मुख्तलिफ लोग आए हम देखते है अरब भी आए तर्क भी आए अफ़ँदिव भी आए अब ग्डोलियन भी आए तो मुख्तलिफ लोग आते रहे हैं बलकि लोकर उन लोगों की जो डिफरेंट बेग्राउंड से आते थे उनकी आपस में इंटरेक्शन थी तो इंटरेक्शन के रिए उनकी एक सुबान बनी जिसला अगर अगर उर्दू हम देखते हैं पाकिस्तान में जो मेजावटी हैं पंजाबी हैं पिश्टून हैं सिंधी बलौची सराइकी जो फांच इंपार्टन ये में कौमें हैं किसी कौम की सुबान नहीं है बर्कि 8% पीपल जो है 10% पीपल जो हैंकी माधरी सुबान है उर्दू लेकर अगेन ये निश्टल लेंग्विज हैं बिकास इनकी एक अगर एक ओ इसलामी आईजिवटीटी का एक कांसिप्ट मौजूद है जिसके बेसी इसी नहीं हमने इसको इसने हमें यूनाइट कर रखा है मुताहिप कर रखा है और हम इसको एकसेट करते हैं तो अर्दो जबान ही और अदब की जो इसलामी तशावस उसके उपर बात करेंगे शनाव की उपर बात करेंगे पिर इसमी सरी अर्दो के अंदर बहुत सारी तहरी की अबरी बहुत सारी तहरी की अर्दो अर्दो जबान के हावाले से उस पर हम बात करेंगे सियसस के स्टूर्ट के हावाले से पाकिस्तानी अदब की मुखतलिफ शकले मुखतलिफ उनकी तश्कील उनका इर्तिका उनकी इवल तो इस हवाले से बात करेंगे तो फिर्स पॉस्चन में हम अर्दो अदब का मुताला करेंगे अर्दो अदब के हवाले से बात करेंगे सिक्ट जो पॉस्चन है उसमें हम शेरी अदब का तनकीरी जाहिजा लेंगे इसमें दो यह जो शायरी हैं दो अद्वार में, एक कदीम में हैं और एक जडीद में हैं कदीम दवर की हो उक्षारी की उपर और पिर एक जडीद दवर के पिर इन में से जो हम तनकीदी मुटाला करेंगे क्रिजिसिसम वाइस मुटाला करेंगे तो जडीद में और कदीम में करेंगे कादीम में important मीरत तकी मीर है और उनके अख़र गालिब है जोनका दिवान गालिब है खाली है अकबार है और खास करें अकबार का जो दूलवी इसलाम है और इसके इलावा इलावा मुहमद इकबार की मस्जिदِ कौतबा के हवाले से है तो इनके हम तनकीरी जाइजा लेंगे यह चार इंपॉर्टन्ट जो शायर है खज़त इलामा इकबाल है, मुस्थ, हाली है, गालब है, मीर है यह दोरे कदीम है जरीद में हम फिस, एहमत फिस की खज़त इसके इलावा जो है राशित, मजीद अमज़त और ना सिर्ख खजवी, इनके खज़त के उपर हम बात करें को कि यह शेरी अदब का तनकीरी जाइज़ा हम इन चारों के चार हम लेंगे जदीद में और चार हम पढ़ें कर्दी मिशवारा में से और उनकी तनकीरी जाइज़ा पेश करेंगे पिर उसके बाद नसरी अदम में, नसर में भी दो किटेगरी में हम कहते हैं, एक अफसानी और एक गेर अफसानी नसर, अफसानी नसर जो अफसाने से गेर अफसानी नसर में हम शिबली के सिरत नभी स.अ. जो एक इमपार्टन किताब है, वैसे जर्नली भी अगर आप C.S.S. क आप लाजमी पढ़ ले ताकि आप इसलाम के हवाले से आपकी जो जर्नल नालीज है वो बिल्डप हो जाए आपको जर्नल इन्फार्मिशन आपके पास आजाए जर्नल इबेलिटी और जर्नल आप अंडरस्टेंड करें मुझर पाकस भी सीड़त को अर्दु जुबान में इसके एलाव जए मौलवी अब्दुन अब्रइब्दु अब्रइब्न आपकास्ग पर में तो एक अप करूँग और एफ्सानी और एफिते और धान के बात करें इसके बाद जो एक टापिक है वो मजमून, एक मजमून भी आएगा उस पर आपने लिखना है एक टापिक की उपर जो आपको चाइस, एक इंटरस्टिंग बार बताओं, उर्दो के अंदर बकाइद हर चीज के अपनी मात्स है, उर्दो लिटरेचर के अंदर, अगर हम लाकिन शुडूर कुछ इस तरह है, उर्दो अदब, उर्दो अदब के तकरीबर 25 मार्ट, 25 नमबर उर्दो अदब के हवाले से ही, जिसमें हम उर्दो जुबान, उर्दो अदब, इस्लामी तशावस, 20 वी सदी के अड़ी तहरीके, और पाकिस्तानी अदब की इसलाः और अदब का के हवाले से बात करेंगे, फिर उसके बात जो है, शायरी के हवाले से हम बात करेंगे, तो इसमें कदीम और जदीद, दो किसम के हमनी की, दोनों के, अपने मार्क्स हैं, जदीद के 10 हैं, और जदीद के 15 हैं, तकरीबं 25 हैं, इसके होंगे, पिर उसके बात चुए हम नसर की बात करते हैं, नसरी तनकीद की बात करेंगे, नसर में जदीद और कदीम के, उसमें भी 25 से 35 है, और फिर उसके बाद जो है, निक्स्ट जो है, मजमून, आपको एक मजमून दिया जाएगा, एक टापिक दिया जाएगा, उस टापिक पे आपने लिख रहें, तो 15 न और पिर उसके बाद, तकरीबर ये, और इसके बाद शायरी के, जो मुखतलिफ किसम के, पन्रह नमबत, उस दस नमबत, उस हवाले से ही, जो शायरी के मुखतलिफ किसम के, उस दो अदब के, जो मुखतलिफ तारीफ हैं, तारीफ हैं, तारीफ हैं, जो मुखतलिफ किसम के, तहल्स इस्तिमाल होते है जो घजलात में, घजलों में, नजमों में, दस नवाएं के तक्रीबन ये पुछास, पुछातर और इसके बाद ये हंड़िड तो हंड़िड मार्स उपूल लिट्रेचर की पेपर की कुछ इस तरीके से उनकी तश्कील होती है तश्कील हुई है, अगर आप इंटरेचर है लिट्रेचर में, अगर आपका इंटरेचर है और आप चाहती ही कि आपके बेगडाउंड जो है और इस लिवल पर है कि आप लिटरेचर में एजिली स्कूर करेंगे तो मैं आपको रिकॉमेंट करूंगा कि आप अर्दू लिटरेचर को लाजमी ले अगर आप पर चाईस है तो अगर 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 अपके इंटरस्टेश तरीके से है कि आप उसको पढ़ सकते तो अर्दू लिटरेचर इस बेस्ट पर यू पीपल और इसके आप मुटलिफ किसम के जो किताबे है अवेलेबल है हासकर एक किताब जो अर्दू अदब के 50 साल जो डाक्टर नवाजिश अली साब की किताब है अर्दू अदब के 50 साल क्योंकर आप जब अदब को पढ़ते हैं आप शायरी को पढ़ते है आप उत्सके नसल को पढ़ते तो मुकिष्चन जो है पाइदा होते हैं उन तमाम प्वेश्चनों का जो सवाल है जवाब है और जवाब मौझूद है या इसके ना अर्दू के शा़ियी नसल के कावाले से और कन्फूजन है तो कन्फूजन हाथ में के लिए अगर आप चाहते हो तो यह इस वन अप ता मॉस्ट इंपार्टन है और पर उसके बाद डाक्टर रहुजिन हाश्मी साब की किताब है एकबाल याद के सौसाल वह भी पढ़ सकती है एकबाल के शायरी के या फेस सब्जिक के तक पर राख सकते हो क्योंकि जो जाते हैं क्योंकि थोड़ा सा टेक्निकल है आपका एंट्रस हो तो आप पड़ सकता क्योंकि इंट्रस नहीं हो तो बन्दा इसको नहीं पड़ सकता क्योंकि एंट्रस नसेसरी है लाजमी है अगर आपके अंदर एक जजबा है लगन है तो आप कर सकते हो तो इसके लिए आप Harvard CSIS Academy के वेब साइट पर जाके पकाइदा वर्टसेट नमबर पर जाके कर ले और रजिस्ट कर ले अपने आपको after registration जब आप रजिस्टर हो जाएगी जब आप रजिस्टर हो जाएंगे दिन उसके बाद जो है आप इसको continue रख सकते हैं अगर इस हवाले से उग्डू literature का हवाले CTO है अगर आपके mind में कोई दिमाग में कोई question है मुझीर explanation है तो कोई behavior की ज़ूरत हो तो आप मुझे से राप्ता कर सकते हैं और मुझे से राप्ता करने के लिए आप Harvard CSS Academy से राप्ता कर लें और इसे इसे राप्ता पहुंच जाएगा और वहा तक after come इंशाला पहुंच जाएंगे अमीद है आपको पसंद आई होगी तेंक्यो अल्गा कर दो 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 कर दो